दिल्ली के इंदरलोग इलाके में हैं और इंदरलोग इलाके की उसी मस्जीद के सामने खड़े हैं जहां आज देर से दो बज़े के बीच में एक पुलिस वाले ने नमाजीयों के साथ बस सलूकी की थी और उसके बाद पुलिस वाले के साथ जड़ाब हुई थी हलाकि उस पुलिस वाले को सस्पेंट कर दिया गया लेकिन उसके बाद मौहौल ना बिगड़े यहां सुरक्षा विवस्ता कड़ी कर दी गई और बार बार यहां अनाउंस भी किया गया कि जिस पुलिस वाले ने बस सलूकी की थी उसे सस्पेंट कर दिया गया है लेकिन यहां क्या अस्थानिया लोगों से बातचीत करते हैं आपका नम जी मेरा नम एड़ोकेट फराज खान और मैं यहाँ पर लोकल रहने वाला है असल में ऐसा हुआ था यहाँ पर फ्राइडे का नमाज का वक्त जुम्हे की नमाज का वक्त जो होता है तो अब जैसे मज़ित में जगा पर किकमारी और असब्बे लंग्विच का कैसे महौल काबू में आया क्योंकि बिगड़ सकता था महौल हमने वीडियो में भी देखा कि पुलिस वालों के उस पुलिस कर्मी के खिलाब लोगों ने अपना गुस्सा जाहिर किया तो महौल कैसे अभी काबू में इस तरीके से काबू में है सारे लोग साने लोग इखटा हुए जिस जिसका विरोध भी किया और पुलिस ने भी जो सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं एसी पी हैं डीसी पे जॉइन कमिशनर हैं सब आ गए थे उन लोगोंने इस बात काफ़े सपोर्ट करा और गलत को गलत कहा और इस स्थानी बीच में अपना पेश करा दिखाया कि हमने एक्षन कारवाई ले लिए उनको सब्सक्राइब कर दिया गया और उसके बाद तमाम लोग शांत हो गए उसके बाद शांती मार्च निकाला गया लोगे बीच जाकर हम वकीलों ने पुलिस वालों ने सब ने जाकर बीच में बात करी तब जाकर वो लोग शांत हुए और अपने अपने घर को लट गए देखें यहां पहले अपसे थोड़ी दे देखते हुए उसे काबू में किया लेकिन अभी महाल ठीक ठाक है लेकिन एहतियात के तौर पे पुलिस कर्मियों की सैकड़ों की संख्या में यहां तैनाती कर दी गई है ताकि महाल ना बिगड़े लेकिन भीड जो जुटी थी एक खास समुदाय के लोगों की वो लोग अप शान्त हो गया है क्योंकि पुलिस ने एक्शन किया है कैमरा पर्सन पंकेश्ट उमर के साथ नीरज कुमार न्यूज एटिन इंडिया दिल्ली